और यह चेक रही है जना होता है और बड़ी सुन्दर सी काट बना रखी है भाई ने यह देखिए चेक करिए संजे शर्मा राजस्तानी राजस्तानी शूले कचोरी और यह होती है कि इसको खस्ता कचोरी बोला जाता है खस्ता कचोरी होती है और यह चूले और हिला के देखिए एक अरे वाज़ एक बार ना थीगनस चेक करो जनाब शोलों की यह बिना ओयल के हैं और बिना लाल मिर्च के यह काली मिर्च से त्यार किये जाते हैं वाज़िए यह सारी जो रेसिपी है यह चुरू किया है जी पजाब में और पंजाब में है जी संजे शर्मा कचोरी वालों के पास जिनके पास राज़स्तानी कचोरी होती है आई ये करते हैं बात उन से सानजे बहि क्या हाल चालै जी और आपके पास कौन कचोड़ी होती है χस्ता कचोरी और यह की के फैucवरी है यह सीरप काली मिर्च में बनते हैं आपके सामने ही देख लीए ओल फुय जी अल फ्री है और कितने समयं से काम कर्याइब उप्पर होगे बीच साल से उपर होगें आपके पापा ने शुरू किया थे यह का ताउजी के लड़के ने किया थे ओके और अभी आप कर रहे हो और इसका रेट क्या रहता है वहिए इसके बीस पराइज बीस पर इसके साथ और क्या आइटम होती है आपके बास चोले कुल्चे होते हैं कि टाइमिंग भी बता दो कितने से कितना समौती है साथ बज़े से पांच बज़े तक और लोकेशन की लोकेशन भी बता दो भी है एक बार माल गुदाम रोड कोड़कपुरा पुरानी दानामंडी पुरानी दानामंडी ओके और यह गया जी निम्बू पर क्या बात है और यह रेडी हो चुकिया जनाब और यह आगी हरी मिर्च यह कार्ट चेक करिए जनाब बड़ी सुंदर सी कार्ट बना रखी है और यह लगके हो चुकिया जी अपनी कचोरी खस्ता कचोरी करें कि एक बार लुक चेक करिए जनाब रंगत चेक करिए और जो पुल्चा होता है इसको तवे पर गर्म करके दिया जाता है जिए ओके और यह आगया घी और इसको बंद भी बोला जाता है ना कुल्चे शोले होते हैं इसको कुल्चा बोला जाता है जनाब यह चेक करिए एक प्लेट में कितने रहते है जनाब तीन कुल्चे थीस रुपए में इसका भी रेट जो है जी जनाब थीस रुपए है इसका तीस रुपए होते हैं और यह बंद है जो तीन दिये जाते हैं प्लेट में और यह भी हमारी प्लेट जो है लगकर रेड़ी है चुकी है जनाब प्लेट के लिए आप कहां से हो सरा चुरू चुरू जिला साला सर ओके तो लगब बीस बीस साल हो गए है और यह हमारी प्लेट साच चुकी है जनाब चेक कर यह बहुत ही खूबसर रंगत है और यह चेक कर यह जनाब प्लेट जनाब